हलो एवरीवान, वेलकम तो माई चैनल समसेरी प्यूटी होब, मैं हूँ दरक्षा, आज में शेयर कर रही हूँ, फुट सिट मास्क का रिब्यू एंड फुल डैमो शेयर करूँगी, यह प्राडेक्ट है, O3 प्लस प्रोफेशनल, यह इसका ब्रांड नेम है, इस ब्रांड का मैं हैंड सिट मास्क का रिब्यू शेयर की हूँ, बहुत ही अच्छा लगा था मुझे वो प्राडेक्ट मैं इसका रिब्यू शेयर की हूँ, वीडियो नहीं देखें, तो देखिएगा, काफी अच्छा प्राडेक्ट है इसका, तो इसको मैं यूज कर चुकी हूँ, ब्रांड है पेडी ब्राइट फीट मास्क ब्राइटन्स एंड रिमूफ टैन इस्टन शॉप्ट शॉप्टनेस डीपली मुश्राइज क्रेक हिल से डी टैन तो देखे कुछ इस्टैप का यह दिखता है यहां बैक शाइड में आपको पुरा डीटेल इसका मेंशन किया गया ह है कि आपको किस टैप से यूज करना है सारा कुछ इसमें दिया वह है फुल इंगिरियंड इसका मेंशन किया गया है इसकी MRP है 199 का है यह एक सिट मास्क आपको 199 का पड़ता है इसका मैनेफेक्चर डेट है 12-2022 का है यह इसपायर करेगा 11-2025 में तो काफी लॉंग टाइम ह लिए यह सिट मास्क है को एली फ्री है पेगन है यह कोई हम फुल कैमिकल वाला प्राडेक्ट नहीं है यह तो यहां पर देखिए पुरा डीटेल इसका मेंशन किया गया कि स्टैप से आपको यूज करना है तो अभी मैं आपको यूज करकर भी दिखाऊंगी फुल इंगिर मैं इसको परशेच की हूँ परपल.com से वहां पर मुझे डिश्कॉन नहीं मिला है फुल इमार पी परशेच की हूँ हो सकता है आप सेल में बाई करते हैं तो कुछ डिश्कॉन आपको मिल जाए तो चलिए मैं आपको अपलाई करकर दिखाती हूँ ज्यादा लॉंग वीड ट्राइप का इसके अंदर प्राडेक्ट मिलता है ति यह ना पैक नहीं है बती आपको न बिल्कुल भी इसके अंदर वीड next लीक नहीं कर रहा था तो इसको apply कर लेना है तो देखिए apply करने से पहले आप पैर को अच्छे से clean कर लीजेगा बिल्कुल clean होना चाहिए clean foot पे ही आपको apply करना है अब देख सकते हैं अभी मेरे पैर कैसा दीख रहा है बहुत ही अजीब सा दीखने लगा है थोड़ा tan भी हो चुका है मुझे तो बिल्कुल डल हो रहा है कोई glow नहीं दीख रहा है मेरी skin पे most rice देख रही है skin मेरी dryness हो रही है तो मैं इसको भी apply कर लेती है देखिए apply करने से पहले आप थोड़ो सा गुनगुना पानी में पैर को डूओ कर रखिएगा 10 मिनट के लिए उसके बाद apply किजिएगा तो और भी अच्छा result मिलेगा तो इस step से आपको दोनों पैर में पहन लेना है पहन कर आप इसे 15 से 20 मिनट के लिए रहने दीजिएगा जब मैं इसको apply कर ली तो मुझे थोड़ा ज़्यादा ही time रह गया था मतलब आदा गंटा से भी ज़्यादा मेरा रह गया था क्योंकि मुझे नीन आ गई थी मैं सो गई तो इसको जब मैं apply की तो मैं कोई problem नहीं हुआ हलका सा भी itching नहीं हो रहा था थोड़ा सा भी कुछ ऐसा feeling नहीं हो रहा था ही कुछ लगाएं भी है मतलब कुछ पहने भी है पैर में इस्टप से बिल्कुल भी नहीं लग रहा था तो इसको थोड़ा सा मसाज कर लेना है हलकाल को मसाज कर लीजिएगा तो अभी मैं आपको मिलती हूँ थोड़ी दर बाद अब देख सकते हूँ मुझे बीस मिनट से भी ज्यादा हो चुके है अपलाई किये वे मैं एक निंद लेकर उठी हूँ अराम से उठी फिर इसके बाद इसको निकाली हूँ मैं तो देखिए मैं निकाल दी हूँ अब इसको तो यह न मैं नाइट में अपलाई की थी डे टाइम में मैं सेट मास्क अपलाई नहीं करती हूँ फेस में हो हैंड में हो फुट में हो इसको अभी अपलाइ कर रही हूँ, मैं नाइट में अपलाइ की हूँ, तो देखे ़िए क्या रिजल्ट आया है तो इसमेरा सीरम काफी सारा लगा है तो इसको अच्छे से मसाज करकर अब्जरब करा रहा है तो इसके पर mention किया गिया है कि मसाज करकर absorb कराई उसके बाद आप नॉर्मल वाटर से रिंज कर दीजे मतलब धो सकते हैं आप इसको तो मैं ना धोई नहीं थी मैं मसाज करकर फिर से सो गई देखिए मसाज करने के बाद absorb हो जाया तो आप इसको थोड़ी देर में धो लीजे धोने के बाद आपको अच्छा सा moisturizer जरूर अपलाई किजीएगा कोई भी food करीम अपलाई कर रखते हैं लेकिन अगर आप नहीं भी धोते हैं सीरम absorb कराकर रहने भी देंगे ना तो कोई problem नही हुआ मैं मॉर्निंग में उठने के बाद में दोई थी तो काफी अच्छा मुझे इसका result लगा तो देख सकते हैं अभी मुझे बहुत ही अच्छा इसका result लगा डीपली मोश्राइश करता है अगर आपके crack खिल्स भी हो गए न तब इसे ट्राइक कर सकते हो काफी अच्छे आ चुका है जब मैं स्टार्टिंग में दिखा आई थी तो देखिए कैसा दीख रहा था यहाँ पे भी मैं लगा दी हूँ और यह एंड में देखिए बहुत ही अच्छा result मिला है मैं आप लोगों को highly recommend करूंगी आप इसे try कर सकते हो घर पे pedicare बहुत ही अच्छा है यह अ आपको कुछ भी पूछना है तो comment में पोच सकते हैं उमीद करती हूँ आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो like, share, subscribe to my channel मिलते हैं इस वीडियो में बाई-बाई, take care